ओ, वो कौन है? शायद वो हमारी मदद करें अरे सुनो, हमें मदद चाहिए हमारी मदद करो, मैं यहां हूँ यह तो वैमपार लग रहा है दोस्तो, आज गर्मियों का पहला दिन है और हमें इसे बहुत मज़ी से विताना है पारी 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 चलो दोस्तो, जल्दी करो दोस्तो, अपने बैक्स रदो फिर हम निकलते हैं यह तो प्टिये न हम अकेले जा रहे हैं या हमारे साथ लड़के भी आ रहे हैं ठीक है हम उनसे वही मिल लेंगे चलो दोस्तो, जल्दी अपना सामान अंदर रखो हम इस गर्मियों को यादगार बना देंगे हम इस गर्मियों को अपना सामान अंदर रहे हैं हाओ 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 मतलबी होजा जडरा मतलबी कुण्याई सुनता है क्यों खुद की भी सुनने कभी अरे दोस्तों क्या हुआ हम रूख के से गए लगता है कुछ गड़बर है डियाना देखो बैटरी डेड हो गई है दोस्तों मुझे विश्वास नहीं हो रहा है तुमने गारी को रात पर चार्ज भी नहीं किया प्लग लगाना इतना मुश्किल था बस करो दोस्तों बहस करने की कोई जरूरत नहीं है लड़के कुछी धिर में आ जाएंगे वो कार को धकेल कर ले जाएंगे और चार्ज भी कर देंगे ओ डियाना मुझे तो लगा था कि हम सी तक पहुची गए हैं और स्विमिंग करने वाले हैं हाँ लड़कियों लड़कों को फोन लगाओ अभी तक तो उन्हें आ जाना चाहिए था हाँ दोस्तों जल्दी फोन लगाओ और पूछो ठीक है मैं फोन लगाती हूँ दोस्तों सिगनल नहीं आ रहा है मैं देख लेती हूँ हाँ जूली तुम देख लो मेरे फोन का भी सिगनल नहीं है तो तुम यहाँ बैठे बैठे कर क्या रही हो बाहर जाओ जाके देखो सिगनल है के नहीं हाँ गीगी तुम सही बोल रही हो चलो बार देख लेख है चलो जल्दी सिगनल देखो दोस्तो कैसी जगा फसे हैं यहां तो सिगनल भी नहीं मिल रहा अब लड़कों को कॉल केसी करेंगे अरे मेरे में भी सिगनल नहीं आ रहा है ओम दियाना जूली हमें स्विमिन करना है लड़कियों तुम दोनों का दिमाग तो ठीक है यह पानी से भरी बोतल दू क्या दोस्तो हम तो रास्ते में ही अटक गए और यहां पे सिगनल भी नहीं है कैसे निकलेंगे यहां से दोस्तो अभी एक ही आशा है कि लड़के आ जाएं और इस कार को यहां से निकाल ले और तभी हम समुंदर तक जा पाएंगे अरे कितने गर्मी है यहां और मेरा सिर पक रहा है अरे छाओ कहा है चलो दोस्तो जल्दी छाओ में चलो नहीं तो हमारी भी भुर्जी बन जाएगी जूली मैंने कहा था कि सभी के लिए टोपी खरीद लो हाँ आप तो छाओ में जाना पड़ेगा चलो अरे हमारे लिए रुको तो चलो जल्दी करो इंसान दोस्तो बुरे फसे हैं हाँ सच में बुरे फसे हैं एक तो गर्मी है और फिर सिगनल भी नहीं द्याना यहां से समुन्दर कितना दोस्तो समुन्दर गीगी क्या गीगी वो समुन्दर नहीं है वो श्रापित तालाब है अगर तैरी तो बकरी बन जाओगी लेकिन दोस्तों मुझे बहुत कर्मी लग रही है मुझे तो भूग भी लगी है अब हम यहाँ कब तक ऐसे रहेंगे? हाँ मुझे भी भूग लगी है नेट तुम जल्दी जाओ और गाड़ी में से जूली का बैग ले आओ हमारी मदद कर सकता है अरे सुनो अरे सुनो मेरी मदद करो मैं यहाँ हूँ यह क्या? यह तो वेंपायर है दोस्तों दोस्तों अरे नेट बैग पे कहा है? और खाना? नेट मुझे भूग लगी है खाना कहा है? चुप हो जा दोस्तों नेट? क्या हुआ? सब कुछ ठीक तो है? दोस्तों, दोस्तों, वहाँ वेंपार है, जलनी भागो, जलनी! जलनी दोस्तों, जलनो भागो, जलनी भागो! दिमा ये व्यकेसं तो बहुत ही कूल होने वाला है हाँ, हमारे पास गाड़ी है और लड़कियों के पास भी, हम अच्छा समय बिता सकते हैं ये लो, हम पहुँच गए लड़किया कहा है? लड़कियों ने तो कहा था हम जल्दी पहुँच जाएंगी केव क्या तुम मजा कर रहे हो? वो इतनी जल्दी कैसे आप आएंगी इतनी छोटी कार में भिमा फोन करो वो कहा है? क्योंकि रात हो जाएगी तो मजा नहीं आएगा मुझे भी स्विम करना है अभी करता हूँ लगता है नेटवरक नहीं मिल रहा तो फिर जूली गीगी या नेट को कॉल लगाओ ऐसा तो नहीं कि वो फिर से किसी प्राबलम में पड़ गई हो क्यों सच का हूँ तो किसी का भी नेटवरक नहीं मिल रहा तो फिर हम उन्हें कहां ढूंडेंगे? क्यों मुझी चिंता हो रही है कहीं उनकी गाड़ी तालाब में गिर गई तो? ऐसा तो नहीं लगता कि वो तालाब में गिर गई हो लेकिन वो लड़कियां है कुछ भी कर सकती है कोई बात नहीं, तालाप की तरफ चलते हैं, दोनों तरफ देखते रहना शायद कहीं देखते हैं यह ठीक लगता है, चलो चलते हैं, यहाँ खड़े-खड़े कुछ नहीं होने वाला ठीक है, आसपास ध्यान से देखना के ओ, देखो, वो रही कार वो यहाँ किसका इंतिजार कर रही है, और क्यों? चलो, अच्छा है, उन्हें ढूडने वे ज्यादा समय नहीं बिता लगता है, वो यहीं पिकनिक मनाने बैट गए, थोड़ा तो सबर कर लेते लड़कियों, क्या पिकनिक मनाने के लिए हम समंदर की और जाने वाले हैं? अरे, ये लड़कियां कहां चली गए? ज्यादा, जूली नेट, कहां हो? लड़कियों, कहां हो? अरे, लड़कियां कहां चली गई? लड़कियों, उस तरफ! उस तरफ एक छोटा सा होल है, जल्दी करो जल्दी करो लड़ी क्यों वो आ रहा है, वो आ रहा है दोस्तों लगता है उसने हमें देख लिया अरे चूप हो जाओ, चूप हो जाओ आवास मत करो इलकुल चूप हो जाओ बार आ जाओ, मुझे भूख लगी है देखो वेंपायर, हमें भी भूख लगी है हमारी कार के पास जाओ, वहाँ खाना पड़ा है पुरा बैक भर के खाना पड़ा है, हम साथ में खाएंगे मुझे इनसान चाहिए, बार आओ सुनो वेंपायर, मच्छर कहींगे अगर अपनी जान प्यारी है, तो यहाँ से चले जाओ अरे इसा मत करो, वो और घुस्ता हो जाएगा अब वो पक्का हमें ही खाएगा मैं नहीं जाओंगा, मैं तुम्हें ही खाओंगा अब क्यों देखो, वो कितना दुबला है, कमजोर भी लगता है आजाओ इदर आजाओ, बात करते हैं, आओ भी बताते हैं नहीं, मैं इसके आगे नहीं आ सकता, यह मुझे रोकता है अरे दोस्तों चुपा जाओ दोस्तों वो हमारा कुष्णी भी गड़ पाएगा, यहां देखो, यह देखो आजाओ, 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 उपके नहीं आ रहे ठीक है, कोई बात नहीं, मैं दूसरे दर्वाजे से आता हूँ चलो दोस्तों, यहां से दौड़ते हैं, नहीं तो वो हपिस आ जाएगा यहां नहीं को जाल हो, हम बाहर जाएं और वो हमें पकल ले जब्दल हम इस रेखा के पास है, हम प्रोटेक्टेड है, हम कहीं नहीं जाएंगे हाँ दोस्तो हम इस रेखा को नहीं चोड़ सकते हम इसकी वज़े से बचे हुए हैं लेकिन हम या भूग से मर जाएंगे जुली दियाना कैसा रहेगा कि हम तुम्हें कवर कर दें और तुम खाना लेनी चली जाओ वाँ क्या बात है अच्छा कैसा रहेगा कि मैं तुम्हें कवर करूँ और तुम खाना लेकर आओ दोस्तो घबराने की जरुएत नहीं है मुझे विश्वास है कि लड़के हमें ढून रहे होंगे मुझे लगता है वो अभी पानी के मजे ले रहे होंगे क्या वो समंदर की तरह शापित तालाब की तरफ तो नहीं चले गए लड़कियों है कुछ भी कर सकती है अब समझा रहा है कि हमें लड़कियां क्यों नहीं मिल रही वो तालाब के पानी में चली गई और बकरी बन गई वो भी सिंग और पूछ वाली वो बड़ी आराम से बात कर रहे हो जल्दी भागो नहीं तो गजब हो जाएगा लड़कियों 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 शायद हमें लड़कियों नहीं बकरी बोलना चाहिए बकरी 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 कहा हो दोस्तों देखो लड़के लड़ चूप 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 हो जाओ वेंपायर सुन लेगा वो लड़को को खा जाएगा और हमारा बचने का रास्ता भी नहीं रहेगा जब तक हम रिखा कि इस तरफ है बचे लेगा जो लेगा ना जो लेगा ना केव वो यहाँ नहीं है चलो दिमा दूसरी तरफ भी देख लेते हैं अरे लड़किया अब तुम्हें कबसे फोन कर रहे हैं और तुम जवाब भी नहीं दे रहे हो लड़को चूश दोस्तों ये सब क्या है तुम्हारी वज़ा से समंदर पहुंचने में देरे हो रहे है कौन है लड़को पीछे लेगा को असपिन ज़ाड़यों को पकड़ लो अब फस गए ओ लड़को अब बच गए बच गए ये मैं भूखा ही रह गया चलो लड़कियो अब चलते हैं तुम सोच भी नहीं सकते वो वेंपार हमें खाना चाता था बहुत डरावना था हम उसके चिला रहे थे उसके डरा रहे थे वो अब डरी नहीं रहा था हम तो एस्पिन पैड़ की वज़े से बच गए अब जल्दी करो तुमारी वज़े से ऐसे ही देर हो गई है और कितनी परेशाने भी अब चलो भी हमारी तो जिन्देगी खत्रे में पड़ गई थी जाई भी हमारी तो एकसे उन्देगी तो ढ़ ख़ब